नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सभी? ठीक हो ना? हम्म आज हम एक नया पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है Bhavusaheb Bandodkar. क्या किसी को पता है कि हम विद्यार्थी दिन कब मनाते हैं? हाँ, बिल्कुल सही सोचा आपने। हम विद्यार्थी दिन 12 मार्च को मनाते हैं। क्या आप जानते हैं कि 12 मार्च को हम विद्यार्थी दिन क्यों मनाते हैं? क्या कोई भी जानता है यह बात? नहीं? इसी दिन गोवा के पहले मुख्यमंत्री श्री भाऊ साहेब का जन्म हुआ था। क्यों मनाते हैं हम? क्योंकि इस दिन गोवा के पहले मुख्यमंत्री जो थे श्री भाऊ साहेब, उनका जन्म हुआ था। किस दिन जन्म हुआ था उनका? 12 मार्च को। और इसीलिए हम विद्यार्थी दिन मनाते हैं। वे विद्यार्थियों से बहुत प्यार करते थे। विद्यार्थियों के लिए उन्होंने बहुत से काम किए, इसीलिए हम उनके जन्मदिन को विद्यार्थी दिन के रूप में मनाते हैं। तो क्यों मनाते हैं हम विद्यार्थी दिन इस दिन? क्योंकि उन्होंने, जो Bhavusaheb Bandodkar है, उन्होंने विद्यार्थियों से वह बहुत प्यार करते थे। आप जैसे जो विद्यार्थी होते थे, जो पढ़ने के लिए जाते थे, उन्हें वे बहुत प्रेम करते थे और विद्यार्थियों के लिए उन्होंने कई सारे काम भी किए हैं। इसीलिए हम उनके जन्मदिन पर क्या मनाते हैं? विद्यार्थी दिन। भाऊ साहेब का पूरा नाम था दयानंद बालकृष्ण बांदोडकर। वे गोवा की जनता से बहुत प्यार करते थे। भाऊ साहेब का पूरा नाम क्या था? दयानंद बालकृष्ण बांदोडकर। वे गोवा की जो जनता थी, जो हम लोग जो गोवा में रहते हैं, उन सभी को वे बहुत प्रेम करते थे। वे बड़े सीधे साधे और दयालु थे। गोवा के लोग उन्हें प्यार से भाऊ कहते थे। वे सचमुच सबके भाऊ यानी सबके बड़े बड़े भाई थे। लोग उनका बहुत आदर करते थे।
वे कैसे इंसान थे? वे बड़े ही सीधे साधे और दयालु थे। वह लोगों को बहुत प्रेम करते थे, सबके साथ मिलजुल कर रहते थे और इसीलिए गोवा के लोग उन्हें प्यार से क्या बुलाते थे? भाऊ। भाऊ यानी क्या? भाऊ यानी बड़े भाई। वे सचमुच सबके बड़े भाई जैसे ही थे, इसीलिए लोग उनका बहुत आदर करते थे। आदर यानी क्या? सम्मान करते थे, उन्हें इज्जत देते थे। भाऊ साहेब ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन उनके मन में शिक्षा के प्रति बड़ा प्रेम था। गोवा के मुक्ति के बाद उन्होंने गांव-गांव में विद्यालय खोले। भाऊ साहेब ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। ज़्यादा पढ़े लिखे थे क्या वो? नहीं, लेकिन उनके मन में शिक्षा के प्रति जो प्रेम था वह बहुत बड़ा था। वह गोवा के जो मुक्ति के बाद उन्होंने गांव-गांव जाकर विद्यालय खोले। विद्यालय यानी स्कूल, जो कॉलेजेस है या स्कूल है, वह उन्हें उन्होंने गांव-गांव जाकर खोले। क्यों खोले? किनके लिए खोले उन्होंने ये विद्यालय? विद्यार्थियों के लिए, आप जैसे बच्चों के लिए, ताकि वह शिक्षा ग्रहण कर सके, ताकि वह और भी पढ़ लिख कर कुछ कर सके अपनी ज़िंदगी में। इसीलिए उन्हें गोवा में गांव-गांव में जाकर विद्यालय खोले। भाऊ साहेब एक अच्छे खिलाड़ी थे। वह क्रिकेट और फुटबॉल खेलते थे। आप लोगों में से किन किन को पसंद है खेलना? बहुत से लोगों को होगा, हाँ ना? तो यहाँ पर भाऊ साहेब भी एक बड़े अच्छे खिलाड़ी थे। वह क्या खेलते थे? क्रिकेट और फुटबॉल। आप में से कई सारे बच्चे खेलते होंगे ना? हाँ। उन्होंने कई खिलाड़ियों की सहायता भी की है। वे सचमुच बड़े दानी थे। ज़रूरतमंदों को हमेशा दान देते थे। उन्होंने बहुत से खिलाड़ियों को, जो खेलते थे उन सभी खिलाड़ियों को, बहुत से खिलाड़ियों को उन्होंने सहायता प्रदान की है। वे बहुत ही दानी थे। वे ज़रूरतमंदों को हमेशा दान देते थे। जो भी ज़रूरतमंद लोग होते थे, जो उनके पास आते थे, वह उन्हें दान देते थे, कतराते नहीं थे।
भाऊ साहेब बड़े कला प्रेमी थे। अपने देश के प्रति उनके मन में गहरा प्रेम था। गोवा मुक्ति में उनका बड़ा योगदान था। तो यहाँ पर क्या बताया है कि भाऊ साहेब जो थे, वह बड़े ही कला प्रेमी थे। उन्हें कलाओं से बहुत प्रेम था। अपने देश के प्रति उनके मन में बहुत प्रेम था। अपने देश के प्रति भी उनका उनका प्रेम जो था वह बहुत गहरा था। वह अपने देश से बहुत प्यार करते थे, जैसे हम सब लोग करते हैं, है ना? हम्म अगर नहीं करते हो तो करना चाहिए। गोवा मुक्ति में उनका बड़ा योगदान था। जो गोवा मुक्ति में जो आंदोलन होते थे या फिर उनकी लड़ाइयाँ होती थी, वहाँ पर उनका बड़ा योगदान था। सभी को समझ में आया? धन्यवाद।